Hlw friends, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज थोड़ा सा ना एक टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ। लेट वो let go करना क्यों ज़रूरी है, चीज़ों को let go करना क्यों ज़रूरी है। देखिए, जब फ्रेंड्स हम बात करते हैं divinedivinemasculine divinefeminine की और रीयूनियन की, ठीक है, रीयूनाइट होने की, ठीक है, फाइव डी मर्जिंग की, सोल मर्जिंग की, ये सारी चीज़ों की हम बात करते हैं, तो हम कार्मिक डिटैचमेंट को लेकर के, कार्मिक डिटैचमेंट को लेकर के, ठीक है, तो हम इन सभी चीज़ों को यहाँ पे देखते हैं, सेपरेशन देखते हैं, ठीक है, रीयूनियन देखते हैं, सरफेस रीयूनियन की बात करते हैं हम, ठीक है। और फ्रेंड्स, जैसे कुछ लोग अभी जिस तरीके से अपनी जर्नी को देख रहे हैं, उसमें उन लोगों को ये डाउट्स भी रहते हैं कि क्या वो जिस पर्सन को अपना ट्विन समझते हैं, रियल ट्विन समझते हैं, क्या वो उनके ट्विन हैं और नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दो दो तीन तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आपको अगर डाउट है तो डाउट के कुछ रीजंस बनते हैं, ठीक है, कि आपकी जर्नी या तो आगे नहीं बढ़ रही है, ठीक है, स्टक होके रह गई है। यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स आपकी मेडिटेशन भी वर्क करती है, ठीक है। और मेडिटेशन के साथ साथ ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मेडिटेशन एक ध्यान है, ठीक है, एक ध्यान की मुद्रा है, लेकिन यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा वर्क करती है वो होता है एक विश्वास, ठीक है, एक आस्था, एक universe पे बिलीव, ठीक है। आपको इस जर्नी के होने का एहसास, आप इस जर्नी में, ये जर्नी में आप हो, इस चीज़ का एहसास आपको इसलिए भी कराया जाता है जिससे कि आप जान सको, क्योंकि आपके बिलीव्स ब्रेक होते हैं, ठीक है, लाइफ अप्स एंड डाउन्स आते हैं, सब चीज़ होती है आपकी लाइफ में। तो उस सबसे क्या होता है, आप ना और लोगों को देख रहे होते हैं कि सबकी लाइफ फ़्लो में चल रही होती है, सबकी लाइफ में हैप्पीनेस होती है, सब बहुत एंजॉय कर रहे होते हैं अपनी लाइफ को, बट आपकी लाइफ में वो सारी चीज़ें नहीं होती। तो इसका कुछ रीजंस फ्रेंड ये भी होते हैं कि हमारे जो एक्सपीरियंसेस होते हैं वो बहुत हार्ड होते हैं, ठीक है, हमारी लाइफ औरों के अकॉर्डिंग बहुत हार्ड चलती है, राइट। लेकिन हमारे भी कुछ इश्यूज़ होते हैं जिन पे वर्क करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। जैसे हम पे let go नहीं होता, ठीक है, हम पे ट्रस्ट नहीं होता। ट्रस्ट आम इंसान की पर करने की बात तो दूसरी हो गई, लेकिन हमें अपने universe पे भी बिलीव नहीं होता, ठीक है, हमें अपने ईश्वर पे बिलीव नहीं होता, जिन्होंने हमारी रचना की है हमें उन पे बिलीव नहीं होता कि वो हमारे साथ कुछ सही कर सकते हैं, ठीक है। फिर एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, हमारी जो मतलब जर्नी है वो स्टक होके क्यों रह जाती है? वो जो जर्नी है उसके स्टक होने का रीज़न क्या होता है? उसके स्टक होने का रीज़न फ्रेंड्स ये होता है कि हम ना यूनिवर्स को सरेंडर करने के बाद भी खुद ब खुद चीज़ें कंट्रोल कर रहे होते हैं। मुझे नहीं पता ये चीज़ें कंट्रोल की क्यों जा रही होती हैं, क्योंकि जबकि हम सब जानते हैं कि यहाँ पर यूनिवर्सल एनर्जी वर्क करती है, universe वर्क करता है। उन पे ट्रस्ट और उन पे बिलीव होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उन पे ट्रस्ट और बिलीव होने का मतलब है अपनी जर्नी पे विश्वास, ठीक है। आप फ्लो में नहीं रहते, ठीक है। मैं बहुत सारे लोगों को बता दूंगी कि जिन्होंने अपनी जर्नी को बहुत ज़्यादा डिले किया है, रीज़न बस ये है कि उन्होंने let go करना नहीं सीखा चीज़ों को, ठीक है। आप इस जर्नी में इस चीज़ का आपको एहसास है, उतना ही आपको एहसास होना चाहिए कि let go करना भी बहुत ज़रूरी है सरेंडर के साथ। सरेंडर का रियल अर्थ ही बहुत अलग है और सरेंडर के रियल अर्थ से आप बहुत दूर जा चुके हैं, ठीक है। आपको लगता है कि सरेंडर कर दिया, ठीक है, चीज़ें लेट वो कर दी, ये वो, बट जो अपॉर्चुनिटीज़ universe आपको दे रहे होते हैं आप उनको डिले करते जाते हैं, ठीक है। आप खुद ब खुद जैसे स्विमिंग पूल में जब हम स्विमिंग करते हैं तो हम पानी हटाते जाते हैं ना अपने हाथों से और अपना रास्ता साफ करते जाते हैं, वो वाली चीज़ आ, करनी होती है, ठीक है। कि अगर universe हमको मौका दे रहा है कुछ लाइफ में आगे करने का, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास आ रही हैं, कुछ नए लोग हमारे पास आ रहे हैं, नई लाइफ हमारे पास आ रही है, न्यू जर्नी, न्यू जॉब, ये सब हमारे पास आ रहा है, हमें उन सब चीज़ों को एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है। रियलिटी में वही हमारे गिफ्ट्स और वही हमारी चीज़ें होती हैं जो हमारे लिए लाइफ में हमारे लिए universe ने चुनी होती हैं, बट हम क्या करते हैं उन चीज़ों को पीछे छोड़ते जाते हैं, ठीक है, वहीं पे स्टक होके रख देते हैं, उन चीज़ों को अटका के रख देते हैं, या तो आगे बढ़ते नहीं है या अपनी लाइफ को आगे नहीं बढ़ने देते हैं, ठीक है। तो वो सारी जो चीज़ें होती हैं ना, ये बहुत सारे रीज़न बन जाते हैं, आपकी जर्नी वहीं स्टक होके रह जाती है। सबकी लाइफ बढ़ रही होती है, आपकी लाइफ नहीं बढ़ रही होती, सबकी जॉब चल रही होती है, आपकी जॉब नहीं चल रही होती, सबकी लाइफ में न्यू न्यू रिश्ते आ रहे होते हैं, न्यू न्यू लोग जुड़ रहे होते हैं, आपकी लाइफ में वो सब चीज़ें नहीं चल रही होती, ठीक है। friends friends detachment के साथ साथ ऐसा नहीं है कि सिर्फ डिटैचमेंट होती है, कार्मिक्स के बिहेवियर पैटर्न तक चेंज हो जाते हैं अगर जर्नी को आप लोग फ्लो में रखें universe की, जैसे universe ने उस जर्नी को तैयार किया है, universe ने जिस तरीके से उसको सोचा है उस जर्नी को चलाने का, उस स्क्रिप्ट को लिखा है, आप उस स्क्रिप्ट से बाहर अपने ही एक नई स्क्रिप्ट तैयार कर रहे होते हैं, ठीक है, अपने ही मतलब ख्याली पुलाव, ये बिल्कुल जो गलत होता है, जो बिल्कुल की गलत होता है, ठीक है, क्योंकि universe ने कुछ चीज़ें डिसाइड करके रखी हुई हैं अपने तरीके से उन चीज़ों को अपने टाइम पे, डिवाइनल टाइम पे ओपन करने के लिए। आपको पता भी नहीं चलता आप अपनी लाइफ का कितना बड़ा मतलब पार्ट जो है ना वो खो रहे होते हैं, कितनी सारी चीज़ें आप अपनी लाइफ में खो रहे होते हैं, ठीक है।
एक्चुअली मैं जब आ, मेरी जब तबीयत ठीक नहीं थी तब मुझे कुछ डाउनलोड्स क्लियर हो रहे थे कि आप लोगों के बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं वो किस तरीके से आपकी जर्नी को ख़राब कर रहे हैं, ठीक है, जिन पे आप कभी काम नहीं करना चाहते, ठीक है, क्योंकि वो आपको इतनी आदत हो गई है उनको खुद से लगाए रखने की, खुद के दिल से लगाए रखने की उन चीज़ों को, कि अब आपको लगता है कि उनके बिना आपकी ज़िंदगी अधूरी है, ठीक है। कुछ ज़िदें पाल लेते हैं, कुछ इश्यूज़ को पकड़ के बैठ जाते हैं, कुछ चीज़ों को बिल्कुल स्टक करके हम अपने हाथ में अपने हिसाब से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। आपको समझना होगा, ठीक है, ये जो प्लैनेट है, ये जितने भी प्लैनेट्स हैं सारे universe की मर्ज़ी पे वर्क करते हैं, ठीक है। यहाँ आपका अपनी जर्नी को डिले करना मीन ये मान लीजिए आपको अपनी जर्नी के साथ अपनी लाइफ भी डिले कर दी। आप अपने ही आसपास अपने ही फ्रेंड्स को देखिए, अपने ही सोल फैमिली के फ्रेंड्स को देखना, ठीक है। एक दूसरे से अगर आ, बात करोगे तो आपको समझ पाएंगे कि आपने अपनी लाइफ को कितना ज़्यादा स्टक करके रखा हुआ है, ठीक है। ये जो जर्नी है ये सोल पर्पस की जर्नी है, सोल मिशन की जर्नी है, ठीक है। अपने सोल पर्पस सोल मिशन को जानने की जर्नी है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की जर्नी है, कुछ नया सीखने की जर्नी है, जो हमें कमियां हैं उसको सुधारने की जर्नी है, ना कि किसी एक पर्सन पे अटक के रहने की जर्नी है, ठीक है। क्योंकि universe ने सबके लिए सब कुछ डिसाइड किया हुआ है, सबकी स्क्रिप्ट रेडी कर रखी है, ठीक है। कर्मा है क्लियर करने हैं, किसी ने आपको मांगा होगा आपकी लाइफ में तो आपको उसकी लाइफ में जाना पड़ेगा, ठीक है। उसकी लाइफ को संवारना पड़ेगा, उसकी लाइफ में उसके साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, उसको ग्रो कराना पड़ेगा, खुद को ग्रो करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपके ट्विन के साथ आपकी जर्नी लिखी है तो वो आपको मिलेगी, ठीक है। अब इतना अटक के नहीं रहना होता। अगर नए लोग आ रहे हैं, आपसे नए लोग जुड़ रहे हैं, तो उनसे आपको जुड़ना होता है, ठीक है, ठीक है। और जो कार्मिक्स हैं आपके, उनका बिहेवियर पैटर्न भी बदलता है friends, ठीक है। एक ट्रस्ट रखिए, एक हम ना कई बार ऐसा भी होता है कि कार्मिक से डिटैचमेंट होते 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 कि ना हम एक ऐसी स्थिति में आके खड़े हो जाते हैं, हमें ह्यूमैनिटी मतलब हमें इंसानों के बीच रहने से नफरत होती है, ठीक है। ये नहीं करना होता है आपको। Three D five D merge हो, जब अगर आप फाइव डी मर्ज होते हैं तो आपको three D five D balance करना होता है, तब अपनी लाइफ में आगे बढ़ना होता है, ठीक है। कोई भी बुरा नहीं है, बस ये है कि आप जानते हैं कि फाइव डी भी कोई चीज़ होती है और थ्री डी के लोग नहीं जानते हैं कि फाइव डी भी कोई चीज़ होती है, बस ये अंतर है। अब उनसे ना तो भाग सकते हैं ना उन्हें सिखाना है, ठीक है, उनके साथ आगे बढ़ना है, उनको भी खुश रखना है और ख़ुद भी खुश रहना है। लाइफ यही है, इसको समझिए। जर्नी आपको यही देती है। ट्रू अनकंडीशनल लव की स्थिति में वो इसलिए लाती है कि आप सबको प्यार करें, खुद को प्यार करें, ठीक है। कोई नफ़रत के लायक नहीं है और कोई नफ़रत पाने का हकदार भी नहीं है। बस एक बिहेवियर है कि किसी का बिहेवियर हमको अच्छा लगता है, किसी का बिहेवियर हमको अच्छा नहीं लगता है, किसी की आदतें हमको अच्छी लगती हैं, किसी की आदतें हमको अच्छी नहीं लगती हैं, किसी की कुछ आदतें हमें इतनी ख़राब लगती हैं कि हम हर्ट होकर चिपका के अपने भीतर रख लेते हैं। अरे वो नहीं करना होता है, उसको वहीं के वहीं हील करो, ख़त्म करो उस इशू को। वो बंदा गंदा नहीं है, वो व्यक्ति गंदा नहीं है, वो पर्सन गंदा नहीं है, वो लाइफ गंदी नहीं है, ना आपकी लाइफ गंदी है, ना वो सिचुएशन गंदी है। गंदी है तो केवल वो एक घटना, ठीक है, बस वो चीज़ है। ना सबके लिए एक पर्सन बुरा ही हो सकता है और ना सबके लिए एक पर्सन हमेशा अच्छा ही हो सकता है। जिनको आप बुरा कहते हैं वो बहुतों के लिए अच्छे हो सकते हैं, ठीक है, और जिन्हें वो अच्छा समझते हैं उनके लिए बहुत से लोग बुरे हो सकते हैं। कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आपको केवल फ्लो में रहना है यहाँ पे। आपको, आप यहाँ जर्नी अपनी डिले करने नहीं आए हैं, अपनी जर्नी को फ्लो में रखने आए हैं, ठीक है। और अपनी जर्नी को फ्लो में रखना बहुत ज़रूरी है। ये जो आपके भीतर डाउट आते हैं ना कि ये मेरा ट्विन है या नहीं है, ये मेरी जर्नी है या नहीं है, मैं इस जर्नी में हूँ या नहीं हूँ, जर्नी तो आपकी है, लेकिन आप जो, आपने जिस तरीके से जर्नी को देखना शुरू किया ना, जर्नी एक्चुअल में वैसे वर्क नहीं करती, ठीक है। universe एक्चुअल में वैसे वर्क नहीं करता, ठीक है। कुछ उस, उनके अपने स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट्स हैं और वो आपको आपकी लाइफ का बेस्ट पर्सन बनाने के बाद आपको वही पर्सन देंगे जो आपके लिए बेस्ट होगा, ठीक है। अगर आपके ट्विन के भीतर चेंज नहीं आता है, it's mean आपके ट्विन, अ, में कुछ ऐसी सिचुएशंस हो सकती हैं जिसकी वजह से वो बदलना ना चाह रहे हो, या बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। सरफेस रीयूनाइट होना और इस रीयूनाइट, अ, के पीछे भागने से अच्छा है ना, आप, अगर आप, पता है ये सबसे आसान तरीका होता है कि आप अपनी जर्नी को सरेंडर कर दें। जब आप अपनी जर्नी को सरेंडर कर देते हैं तो universe आपको वही देगा जो उसने आपके लिए चुना है, जो उसने आपके लिए तय किया है, चाहे वो आपका ट्विन हो, चाहे आपका सोलमेट हो, ठीक है, चाहे आपका रियल ट्विन हो, ठीक है। फॉल्स ट्विन की कोई थ्योरी नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है, जिस पर्सन को आप इतना, अ, मतलब पीछे लगे होते हैं, जिसके इतना चेज़ कर रहे होते हैं, जिसको ये वो चीज़ें, एक्चुअल में आप ना अब आपको ये तो पता चल गया है कि आप इस जर्नी में, बट आप अभी भी नहीं समझे इस जर्नी को, ये प्रॉब्लम होती है, ठीक है। अ, मैंने जब, अ, मैरिड अनमैरिड वाले इशू पे, अ, वीडियो बनाया था, एनर्जी वीडियो बनाया था, तो मैंने इसीलिए बनाया था और उसी वक्त बनाया था जब मेरे को ये डाउनलोड्स मिल रहे थे कि बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, लोग समझ ही नहीं रही ये जर्नी क्या है, ये जर्नी फ़्लो की जर्नी है, ये जर्नी सरेंडर की जर्नी है। आपको आगे बढ़ाने आती है, आपको रोकने नहीं आती। काफ़ी लोग इस जर्नी को कोसना शुरू कर देते हैं, अरे हम इस जर्नी में मैं ऐसा कर लूँगा, अपने साथ वैसा कर लूँगा, इस जर्नी ने मेरी लाइफ ख़राब कर दी। कोई किसी की लाइफ ख़राब नहीं करता। universe ने किसी की लाइफ ख़राब करने के लिए आपको ये जर्नी नहीं दी है, ना आपको अपनी की लाइफ से भागने के लिए ये जर्नी दी है। ये जर्नी सिर्फ मिली है फ्लो के लिए, आपको new opportunities, new gifts, new rewards देने के लिए, ठीक है, जो आपकी लाइफ में अब तक नहीं थे। वहीं आप देख रहे होंगे कि आपके साथ वाले काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं इस जर्नी में। क्यों बढ़ रहे हैं? क्योंकि उन्होंने जर्नी को universe के हाथ में दे रखा है, अपने हाथ में नहीं रखा है। अपना काम बस मेडिटेशन करना है, ठीक है, ट्रस्ट रखना है universe में, बिलीव रखना है, ये काम होता है, सरेंडर कर देना है universe को। ये नहीं होता कि किसी को चेस करना, ठीक है, किसी से उम्मीद लगाना, ये वाली चीज़ें, ठीक है। थ्री डी बिहेवियर पैटर्न आप नहीं बदल सकते, क्योंकि अगर स्क्रिप्ट universe ने लिखी है, मेन स्क्रिप्ट उसी स्क्रिप्ट के अनुसार लोग वर्क करेंगे, वो अपना किरदार फॉलो करेंगे। आप उस किरदार को बदल नहीं सकते, उस कैरेक्टर को बदल नहीं सकते, उस नाटक को बदल नहीं सकते, उस प्ले में कोई चेंज नहीं कर सकते। जब अगर स्टेज पे कोई प्ले अगर चल रहा है और उस वक्त आप चाहें कि इसमें चेंज हो जाए, तो वो स्क्रिप्ट आप नहीं बदल सकते, ठीक है। वो आपके कर्मानुसार आपकी स्क्रिप्ट तय है। हाँ, आपका ये वर्क बनता है कि आप अपनी स्क्रिप्ट के अनुसार universe के फ्लो में रह करके अपनी जर्नी को आगे बढ़ाएं, अपनी लाइफ को बेस्ट बनाएं और हैप्पी रहें, ठीक है। अपनी लाइफ में खुशियाँ पाएं, ठीक है, खुश रहें। खुश रहने के लिए कोई बड़ी वजह होना ज़रूरी नहीं, कोई तीसरे पर्सन या दूसरे पर्सन का होना ज़रूरी नहीं है। खुश रहने के लिए ज़रूरी है कि हमारा universe और हम universe के, इतना काफ़ी है अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए। ये जितना पेन आप फील करते हैं या जो भी चीज़ें आप फील करते हैं, इसका रीज़न कहीं ना कहीं खुद आप होते हैं, खुद हम होते हैं इसका रीज़न, क्योंकि हम अटक के रह जाते हैं एक ही पर्सन पे, एक ही चीज़ पे, एक ही लाइफ पे, ठीक है। जबकि जर्नी ऐसी नहीं है। जर्नी आपको सिखाती है बहुत सारी चीज़ें, अपने आप पे काम करवाने आती है आपकी जर्नी आपको, कि आप काम करें अपने आप पे, वर्क करें खुद पे। अगर आप लोग विवेकानंद को जानते हो, विवेकानंदा को, तो उनकी जो जर्नी है वो शुरू कहाँ से हुई? जब वो अपने गुरु से मिले, ठीक है, और उसके बाद उनकी जर्नी शुरू हुई। इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो अपने गुरु के आसपास ही पूरी लाइफ घूमते रहे और उनकी लाइफ ऐसी ही चलती रही, बिल्कुल नहीं। वहाँ उनकी एनर्जी अवेकन हुई, ठीक है, वो उनकी एनर्जी जब उनके ट्विन से आ, मतलब जुड़ी तो वो अवेकन हुई। अवेकन होने के बाद क्या है, फिर उन्होंने खुद पे काम किया, लोगों के लिए काम किया, ठीक है। इतने बड़े बड़े लोग हुए हैं, उनसे सीखिए। कहाँ आप अपनी जर्नी को लेके जाना चाहते हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा है एक्चुअल में, रियलिटी में आप अपनी लाइफ को, अपनी ज़िंदगी को कहाँ लेकर जाना चाहते हैं। मैं देख रही हूँ बहुत सारे कमेंट्स में देख रही हूँ, बट रिप्लाई नहीं किए। अभी एक दो दिन पहले ही मैंने कमेंट्स देखे बहुत सारे, मैं डिलीट भी करने पड़ जाते हैं मुझे कुछ कमेंट्स, क्योंकि इतने ज़्यादा मतलब अजीब अजीब कमेंट्स होते हैं कि जर्नी की वजह से हमारी लाइफ ऐसी हो गई, वैसी हो गई, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। जर्नी की वजह से कुछ किसी की लाइफ में नहीं होता कि आप जर्नी को ब्लेम कर रहे हैं। मीन आपको क्या universe पे ट्रस्ट है, क्या किस पे ट्रस्ट है, समझिए ना खुद को। आपकी लाइफ प्रॉब्लम में चल रही थी, आपकी लाइफ में बड़े अप्स एंड डाउन्स चल रहे थे, तब कहीं जाके आपको ये जर्नी का एहसास कराया गया। आपका आ, आपको तैयार किया उन्होंने, आपकी जर्नी में बनाया उन्होंने, आपकी लाइफ उन्होंने दी, ठीक है। अब ये जो टाइम है ये गिफ्ट्स ओपन करने का है, तब आप पुरानी ज़िंदगी को ही पकड़ के बैठे हुए हैं, ठीक है, अपने ट्विन को पकड़ के बैठे हुए हैं कि यस ये हमारे ट्विन है, ये हमारे साथ आएंगे, ये हमारे साथ आएंगे, ये हमारे साथ आएंगे, तब हम अपना सोल मिशन करेंगे। ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स, गो विथ फ्लो रहिए अपनी लाइफ में। जब तक आगे आगे बढ़ते नहीं जाएंगे ना, universe के फ्लो में नहीं रहेंगे, लाइफ आपकी स्टक फील होगी, आपको ही, आपको ही परेशानी है, आपको ही दर्द महसूस होगा, आपकी ही जर्नी डिले होगी, आपके लिए ही परेशानी की बात है, ठीक है। तो आज ये वीडियो मैं फ्रेंड्स लेके आई थी क्योंकि मुझे काफ़ी दिन से डाउनलोड्स मिल रहे थे, ठीक है। ये इशू चल रहा है अभी, बहुत ज़्यादा चल रहा है। मैं नहीं चाहती एक्चुअल में कि आ, मतलब कोई अटक के अपनी जर्नी को बिल्कुल रोक के रख दे। आप देखोगे पता है ट्विंस की लाइफ इतनी ज़्यादा, उनको जर्नी उनकी समझ ही नहीं आती है, उनको पता ही नहीं चलता ये जर्नी है क्या एक्चुअल में, ये जर्नी क्या देना चाहती है एक्चुअल में आपको, ठीक है। आप, मैं नहीं कहती कि किसी की, अ, किसी के वेट में, किसी के इंतज़ार में आप पूरी ज़िंदगी अपनी ऐसे ही निकाल दें, ठीक है। जबकि ये ज़िंदगी आप ऐसे ही तब निकाल रहे होते हैं जब universe ने कुछ डिसाइड किया है, आप कुछ सोच रहे हो और आपकी ज़िद है कि आप अपने हिसाब से अपनी लाइफ चलाना चाहते हो, जबकि universe ने कुछ और तय किया हुआ है, आपके लिए सब कुछ बेस्ट तय किया हुआ है, सब कुछ बेस्ट लाइफ तय की हुई है, ठीक है। बट आप उसे पाना नहीं चाहते, आप उन गिफ्ट्स को खोलना ही नहीं चाहते, आप सोल मिशन की तरफ जाना ही नहीं चाहते, आप अपनी लाइफ में आगे कुछ करना ही नहीं चाहते सिवाय एक ट्विन। आपके ट्विन राइट है, रॉन्ग है, आपकी जर्नी राइट है, रॉन्ग है, आप इस जर्नी का पार्ट हैं या नहीं है। अरे मुझे एक चीज़ क्लियर कीजिए कि आप अगर इस जर्नी का पार्ट नहीं होते तो इस जर्नी में बाकी जो इस धरती के लोग हैं वो क्यों ऐसा एहसास नहीं होता उनको कि वो इस जर्नी का पार्ट है, वो यहाँ तक क्यों नहीं आते? ये जर्नी देने का नाम है, पाने का नहीं। ये जर्नी आपको देने आई है, ठीक है, आप लोगों को देंगे फिर।
ठीक है? आप पहले ही अगर किसी पे मतलब रुक के बैठ गए कि यस ये अब हमारी लाइफ तभी शुरू होगी, तभी से हम खुश रहना शुरू करेंगे, तभी हम जीना शुरू करेंगे, तभी हम अगर हमारी तबीयत ख़राब चल रही है तो हम मेडिसिन खाना शुरू करेंगे, तभी हम अपने जॉब पे ध्यान देंगे, तभी हम अपने क्रिएटिव साइड पे वर्क करेंगे, तभी हम मेडिटेशन करेंगे, तब भी हम अपने आप पे आ, कुछ इश्यूज़ को हील करेंगे। अगर ऐसा मान के बैठे हैं तो फ्रेंड्स आप पता नहीं, मुझे नहीं पता आप किस तरह की जर्नी को फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि मेरी गाइडेंस बिल्कुल ऐसी नहीं होती। मैंने सबसे पहले मैरिड अनमैरिड वाला इशू ही क्लियर किया था आपका, क्योंकि ये कर्मा होते हैं, आपको कंप्लीट करने होते हैं, ठीक है। सरफेस रियूनियन और ये सारी चीज़ें उसी पे डिपेंड करती हैं, ठीक है, आप पर डिपेंड करती हैं, आपकी universe ने आपकी स्क्रिप्ट में क्या लिखा है उस पर डिपेंड करती हैं, ठीक है। तो गो विद फ्लो रहने को हम क्यों कहते हैं कि universe के फ्लो में रहिए, universe के हिसाब से चलिए, कि गो विद फ्लो रहने में फ़ायदा ये होता है कि universe आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने देंगे, ये आपको भरोसा है, ठीक है। और एक बात बताओ, universe आपके पेरेंट्स हैं, क्या कोई भी पेरेंट्स ऐसे इंसान के हाथ में अपना बच्चा दे सकता है जिसकी खुद की लाइफ बिल्कुल एकदम ऐसे ही चल रही हो, बिल्कुल कोई तरीका नहीं है, कोई लाइफ चल नहीं रही, ठीक है, खुद ही स्टक है, खुद के लिए स्टैंड नहीं कर पा रहे हैं वो लोग, ठीक है, उनके हाथ में देंगे वो आपको? नहीं, वो आपको तैयार कर रहे हैं, आप वॉरियर्स हैं तो उनके हाथ में देंगे जो रियल हकदार हैं इन चीज़ों की, ठीक है, उन्हीं के साथ आप जाएंगे, आपकी लाइफ उन्हीं के साथ है, ठीक है। अगर आपकी लाइफ आपके ट्विन के साथ है तो आपके ट्विन ही आपके लिए परफेक्ट होंगे, ठीक है, और ट्विन परफेक्ट होंगे तो मीन universe उनको लेके ही आएंगे आपकी लाइफ में ना। आप अगर ना भी चाहें ना कि universe आपके ट्विन से आपके आपके साथ ना जोड़ें ट्विन को आपकी लाइफ में, तो भी वो चीज़ आपके रोकने से नहीं रुकेगी, ठीक है। तो गो विद फ्लो रहिए, गो विद फ्लो, ठीक है। गो विद फ्लो रहने से ना बहुत कुछ पाता है इंसान। मैंने अपनी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा बदलते हुए देखी है, बहुत ज़्यादा बदलते हुए देखी है। और मैं ऐसी चैनलिंग और ऐसे मैसेजेस देना बिल्कुल पसंद नहीं करती कि जहाँ मैं देख रही हूँ कि मेरी सोल फैमिली के लोग बिल्कुल ही अपनी लाइफ को एकदम स्टक करके बैठे हुए हैं। आपने देखा होगा मेरा सबसे ज़्यादा दबाव अगर किसी शब्द पे रहता है तो स्टक ना हो, होल्ड ना हो, इन चीज़ों पे रहता है, क्योंकि स्टक एंड होल्ड की energy आपकी लाइफ को ना ख़राब कर रही होती है रियलिटी में, ठीक है। और मैं उससे बचने के लिए हमेशा इसीलिए कहती हूँ कि सरेंडर में रहो, वो भी रियल सरेंडर। मुझे नहीं पता सरेंडर का मतलब आप लोग क्या निकालते हो। सरेंडर का ये मतलब बिल्कुल नहीं होता कि आप ज़िद में रहें, कंट्रोल में रहें, ठीक है, अपने कंट्रोल में रखें चीज़ों को।
पानी है, आप उसे रोक नहीं सकते, वो बहेगा। जीवन है, आप उसे अगर रोकने की कोशिश करोगे तो क्या होगा, वो अपना रास्ता खुद ब खुद बना लेगा और फिर आपकी लाइफ ही डिले होगी और कुछ डिले नहीं होगा। इन चीज़ों को समझना सीखो, ठीक है। बहुत ज़्यादा मैं तो ये इश्यूज़ देख रही हूँ, बहुत ज़्यादा। सारे twin flames पता नहीं किस तरफ ही जा रहे हो, किस तरफ ही। ट्विंस की लाइफ बहुत अलग होती है, बहुत अलग होती है। ये दो ऐसी पावरफुल एनर्जीज़ हैं जो फाइव डी में मर्ज होती हैं और उसके बाद अपनी लाइफ को इस तरीके से चलाती हैं, ये दूसरों के लिए मिसाल बनते हैं, ठीक है। ना कि अटक के अपनी लाइफ भी ख़राब करते हैं और अपने सोल मिशन पर भी नहीं आ पा रहे होते हैं वो। इतना नहीं सोचा जाता इन चीज़ों को, ठीक है, इतना बिल्कुल नहीं सोचना होता। अगर आप लोग मुझे मेरी गाइडेंस को फॉलो करते हो तो आप मेरी बात को समझे होगे, और अगर आप समझे हो तो मैं आपसे यही कहूँगी कि, अ, मैरिड अनमैरिड वाली वीडियोस ज़रूर देखें जिनको कन्फ्यूज़न है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है बहुत लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है। वो एनर्जी वीडियो था, ठीक है, एनर्जी ड्राइवन वीडियो था, वही मैंने आपको डाउनलोड्स के अकॉर्डिंग आपको दिया था, ठीक है, वही मैसेज दिया था जो universe ने मुझे दिया था। क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ को स्टक करने में लगे हुए हैं, स्टक करने में लगे हुए हैं, जबकि लाइफ स्टक करने का नाम नहीं है, ये फ्लो है और आपको इसमें बहना होगा। प्रवाह है जिसे आप रोक नहीं सकते, ये जीवन है जिसे आप रोक नहीं सकते। देखते हैं ना, आप कुछ ना करें, ठीक है, साल भर अगर घर में भी बैठे रहते हैं तो आपकी एक साल कम हो रही है, उम्र कम हो रही है, बढ़ नहीं रही है, अब कम हो रही है। जैसे जैसे नंबर बढ़ेंगे आपकी उम्र के, आपकी उम्र कम हो रही है, ठीक है। तो आप एक चीज़ सोचिए ना, आप अपने जीवन को किस तरीके से चला रहे हैं, कैसे आगे बढ़ रहे हैं अपनी लाइफ में, कहाँ पहुँच रहे हैं आप, ठीक है। रुकने का नाम ज़िंदगी नहीं है, चलने का नाम ज़िंदगी है, ठीक है, बढ़ने का नाम ज़िंदगी है। इस चीज़ को आप लोग समझिए। और एनर्जी चैनलिंग आपको इसलिए दी जाती है ताकि आपको जो भी दिक्कतें आ रही हैं आप, अ, उनसे ना जुड़ सकें, आप उनको समझ सकें कि ऐसा क्यों हो रहा है। एनर्जी, अ, जो भी कलेक्टिव एनर्जी आ रही होती है, जो भी एनर्जी इस वक्त चल रही होती है, मैं उसको लेकर आपको क्लैरिटी देती हूँ, ठीक है। इस चीज़ को आपको समझना होगा। अपने गिफ्ट्स को ओपन करना शुरू कीजिए। मैं नहीं चाहती कि कोई भी अपनी लाइफ में स्टक होके रहे, कोई भी होल्ड होके रहे। और जो भी लोग, ठीक है, अगर मेरी बात को सुनने के बाद भी स्टक एंड होल्ड की एनर्जी में है, तो आप समझिए फ्रेंड्स, जैसे आप अब तक होल्ड में आए हैं, ऐसे ही आप अपनी लाइफ को, अपनी जर्नी को डिले कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे, ठीक है।
मेरा ऐसा फ़र्ज़ बनता था कि मैं अगर आपको गाइडेंस देती हूँ तो आपको वही गाइडेंस दूँ जो universe मुझे, मेरी जब मेडिसिन चल रही थी, तबीयत ठीक नहीं थी, जो मुझे उस वक्त डाउनलोड्स मिले, ठीक है, जो मुझे एनर्जीज फील हुई, जो मुझे इश्यूज़ आपके दिखे, मैं उन्हीं पर ये वीडियो आपको अब देने वाली हूँ, ये वाला, ठीक है। और अब जो वीडियोस आएंगी मेरी वो आपके इश्यूज़ को लेकर ही आएंगी, क्योंकि I feel मुझे आपको इन इश्यूज़ से निकालना है, ठीक है। मैं इन इश्यूज़ में नहीं देख सकती, क्योंकि मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि किसी की लाइफ के साथ कोई खेले, किसी की लाइफ के साथ, अपनी लाइफ के साथ अपनी जर्नी को ख़राब करे, अपनी लाइफ को ख़राब करे, universe पर ट्रस्ट ख़त्म करे और अपनी लाइफ को ख़त्म करे। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती हूँ। मैंने बहुत सारे कमेंट्स ऐसे देखे हैं, ठीक है। तो चलिए friends, ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए, हैप्पी रहिए friends, टेक केयर। मिलते हैं और अब वीडियोस कंटिन्यूसली आएंगी, ठीक है। और बाकी अगर जब नहीं भी आ पाएंगी तो मैं कम्युनिटी टैब पे आप लोगों को मैसेज दे दूंगी, क्योंकि तबीयत तो आप देख ही रहे मेरी आवाज़, लेकिन यस अभी वीडियोस आएंगी। Take care friends, God bless you, happy रहिए, खूब खाइए, खूब पिए, एंजॉय करिए, खुश रहिए, ठीक है।